आज मेरी मॉर्निंग की शुरुआत हो रही है सुबह के छः बजे से। सभी को राम राम जी। तो देखिए यहाँ पर मैं कुछ ड्राई फ्रूट भिगो रही थी और वैसे तो मैं रात को भिगो देती हूँ, लेकिन कल मैं भिगोना भूल गई थी। और ड्राई फ्रूट में मैंने लिया अखरोट, बादाम, किशमिश और मुनक्का। तो इन सभी को मैंने एक ग्लास बॉटल में भिगो दिया था। तो अब मैं रख दूँगी इनको चार पाँच घंटे के लिए, जिससे कि ये बिल्कुल अच्छे से भीग जाएँ और सॉफ्ट हो जाएँ। तो ड्राई फ्रूट को हमेशा भिगो के ही खाना चाहिए, क्योंकि इनकी जो गर्मी होती है ना अंदर की, वो निकल जाती है और ये फ़ायदा भी करते हैं।
Hello everyone, welcome back to the channel. kaise hain आप लोग? I hope aap sabhi लोग बहुत अच्छे से होंगे। दोस्तों मैं भी बहुत अच्छे से हूँ। तो जी फ्रेंड्स, मैं बना रही हूँ baigan ka bharta. तो यहाँ देख लीजिए, यहाँ पे लिए मैंने दो बैंगन, चार टमाटर, दो प्याज और ये कुछ लहसुन की कलियाँ ली हैं, तीन हरी मिर्च ली हैं, थोड़ी सी अदरक इसमें से लूँगी मैं, पूरा नहीं डालूँगी, थोड़ा सा अदरक का पीस लूँगी।
तो जी यहाँ पर बैंगन को मैंने अच्छे से धो लिया था और अब मैं इसमें लगा रही हूँ सरसों का तेल। सरसों का तेल लगाने से बैंगन अच्छे से भुन जाएगा और इसका छिलका भी अच्छे से उतर जाएगा। तो यहाँ पर मैंने बैंगन में लगाए थे कुछ कट, चार कट लगाए थे बैंगन में इस तरीके से। और इसके अंदर जो लहसुन था मैं उसके अंदर डाल दूँगी और एक तरफ मैंने हरी मिर्चें भी डाल दी थी बैंगन के अंदर। तो इस तरीके से जो बैंगन था मैं चारों तरफ से फिल कर दूंगी हरी मिर्च और लहसुन से। इसी तरीके से मैंने जो दूसरा बैंगन था उसमें भी कट लगा लिए थे और उसको भी इस तरीके से मैंने फिल कर दिया था। इससे क्या होगा कि जो लहसुन का फ्लेवर है ना वो उसके अंदर चला जाएगा और मिर्च का भी। तो बहुत ही टेस्टी जो भरता है ये बनके तैयार होता है। तो चलिए अब इसको सिकने के लिए रख देते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने गैस ऑन कर दिया और इसके ऊपर मैंने एक जाली रख दी थी और इसके ऊपर मैं ये बैंगन रख दूँगी दोनों। और ये टमाटर भी मैंने धो के रख लिए थे, इनको भी हम इसके ऊपर रख के भूनेंगे। तो टमाटर भी रख दिए थे मैंने, हरी मिर्चें भी रख दी थी इसके ऊपर भूनने के लिए। और थोड़ी देर में ये भुन जाएगा। अच्छे से भूनना है बैंगन को, बिल्कुल भी टाइट नहीं रहना चाहिए, एकदम सॉफ्ट हो जाना चाहिए, तभी जो आपका भरता है ना बैंगन का वो अच्छे से अच्छा बनेगा। और टमाटर भी एकदम अच्छे से भुन जाने चाहिए, जिससे कि उनका जो छिलका है वो आराम से उतर जाए, फिर उसको मैश करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पर देखिए बैंगन हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। और क्योंकि इस पर एक बैंगन भूनने में, दो बैंगन भूनने में परेशानी हो रही थी, तो एक बैंगन मैंने यहाँ पर दूसरे वाली जो फ्लेम थी उस पर रख दिया था, जिससे कि उस पर भुन जाए। तो यहाँ पे ये अच्छे से भुन गया था, दोनों बैंगन भुन चुके हैं। अब इसका जो छिलका है हम अलग कर लेंगे बैंगन का। और बैंगन बहुत अच्छे से भुना था, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी बैंगन में से। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों बैंगन जो थे उसका छिलका उतार लिया था। अब यहाँ पर टमाटर का जो छिलका था वो भी मैंने उतार दिया था। अब इसको ना मैश करेंगे, तो टमाटर के साथ हरी मिर्चें भी मैंने यहाँ पर डाल दी थी भुनी हुई। इसको मैं पीसीज में काट लूँगी, इससे मैश करने में आसानी रहेगी मेरे को। तो इसलिए मैंने जो टमाटर थे उसके सारे पीस कर लिए थे, दो दो पीस करके मैंने अच्छे से टमाटरों को रख दिया था। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसके अंदर दोनों बैंगन डाल दिए हैं और बैंगन को अब हम मैश करेंगे। तो इसको अच्छे से मैश करना है, कोई भी गांठ नहीं रहनी चाहिए इसके अंदर, अच्छे से मैश करना है। थोड़ी सी ताकत लगा करके मैश करना है, लेकिन अच्छे से ये मैश हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बैंगन जो था वो बहुत अच्छे से मैश हो गया था और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही थी इसके अंदर। तो यहाँ पर बैंगन मैश करने के बाद मैंने दो प्याज काट ली थी और अदरक भी कस ली थी baigan ka bharta के छौंक के लिए। तो चलिए अब छौंक लगा लेते हैं baigan ka bharta में। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली थी, उसमें डाला था सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो गया उसके अंदर जीरा डाला, फिर हींग डाल दी थी और उसके बाद मैंने जो प्याज काट के रखी थी वो डाल दी थी। अब इसको भूरा होने तक हम भूनेंगे अच्छे से। जब प्याज भुन जाएगी उसके बाद इसके अंदर हम डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला, हल्दी पाउडर और उसके बाद धनिया पाउडर। तो इस समय हम फ्लेम को थोड़ा मंदा ही रखेंगे, नहीं तो मसाले जो हैं वो जल सकते हैं। और इसके अंदर मैंने डाल दिया था जो बैंगन और टमाटर मैश करके मैंने रखे हुए थे वो डाल दिए थे। इसके अंदर टमाटर अलग से नहीं मिलाएंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इस समय मैं डाल रही हूँ नमक और उसके बाद मैंने थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डाल दिया था। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत टेस्टी baigan ka bharta बनके तैयार होता है। अब हम baigan ka bharta को थोड़ी देर मसालों के साथ पकने देंगे और इसको ढक देंगे कढ़ाई को थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ पर हमारे जो baigan ka bharta है वो अच्छे से पक जाएगा। और यहाँ पर देखिए कितना अच्छा baigan ka bharta बना है। आप लोग एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही टेस्टी baigan ka bharta बना था। बच्चों ने बहुत ही तारीफ़ करी थी, बहुत अच्छा लगा था उनको। और इसको अच्छे से मिक्स करना है जिससे कि जो मसाले हैं ना इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएं।
तो जी अभी मैं बना रही हूँ दोपहर का खाना। तो मैं और हस्बैंड तो खाएंगे रोटी, ठीक है। लस्सी है और baigan ka bharta है और रोटी बना रही हूँ। और यहाँ पर इंडक्शन पे गरम कर रही हूँ। वो कल मैंने मंगोड़ी की अमृतसरी वड़ी होती है ना, उसकी सब्ज़ी बनाई थी, तो वो बची हुई थोड़ी सी, वो भी गर्म कर रही हूँ। और ये महाशय छोटा वाला बेटा जो है वो खाएगा पराठे, और बड़ा वाला जो है वो कॉलेज गया हुआ है, वो आने के बाद खाएगा। तो जी देखिए भरता बन के तैयार हो चुका है और बहुत ही स्वादिष्ट भरता बना है। तो गार्निश कर देते हैं अब इस पे धनिया।
तो जी इस समय बजा हुआ है दोपहर का एक, एक से डेढ़ बजे तक के बीच में हम दोपहर का लंच कर लेते हैं। तो इस समय मेरा जो सारा खाना था वो बन के तैयार हो चुका था। तो चलिए आज की दोपहर की थाली लगा लेते हैं। और ये थाली मैं अपने छोटे बेटे के लिए लगा रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने उसके लिए परोसा है यहाँ पर baigan ka bharta, और उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ हरी चटनी, धनिया पुदीने और आंबी की हरी चटनी है ये, और कल शाम को बनाई थी मैंने। चटनी हमेशा मेरे फ्रिज में आपको मिलेगी। और यहाँ पर मैंने उसके लिए बनाए हैं गर्मा गर्म पराठे। पराठे उसको बेहद पसंद है, साथ में थी लस्सी। तो,
तो ये है आज की हमारी लंच की थाली। तो जी कमेंट में ज़रूर बताइएगा किस किस को baigan ka bharta पसंद है। मेरे घर में सबको पसंद है baigan ka bharta, लेकिन बच्चे बैंगन के भरते के साथ पराठे खाना पसंद करते हैं।
तो जी किचन क्लीन करने के बाद मैं भी अपना खाना लेके रूम में आ गई थी। तो यहाँ पर दोनों माँ बेटे मिलकर के खाना खा रहे हैं और बहुत ही स्वादिष्ट baigan ka bharta बना था, बहुत ही अच्छा, और दोनों साथ में बातें बातें भी कर रहे थे, बहुत स्वादिष्ट था आज। तो जी इस समय बजे हुए हैं दोपहर के तीन और यहाँ पर मैंने मंगाई थी माज़ा और एक प्लेट में नमकीन डाल दिया था। तो इस समय मेरे बेटे का फ्रेंड आया हुआ था, इनको मिलकर के कुछ प्रोजेक्ट वगैरह करना था तैयार, तो इसलिए दोनों बैठ कर के अपने रूम में काम कर रहे थे। तो उनके लिए मैं ठंडा दे के आई और उसके बाद अपने लिए लेके आ गई थी मैं कमरे में। और यहाँ पर मैं बड़े सुकून से बैठ कर के मैंने भी पिया, क्योंकि गर्मी बहुत पड़ रही है इस समय, तो कुछ ना तो चाय वगैरह तो बच्चे मना ही कर देते हैं पीने के लिए, इसलिए मैंने सोचा चलो ठंडा दे देती हूँ बच्चों को। तो जी इस समय शाम के पाँच बजे हुए हैं और ये देखिए जो ड्राई फ्रूट मैंने सुबह भिगोए थे तो ये मैं डाल के दे दूँगी सबको, चारों को। हस्बैंड भी घर पे ही थे आज और बेटा भी कॉलेज से आ गया था, तो चारों के लिए डाल दिए थे ड्राई फ्रूट्स मैंने, क्योंकि ड्राई फ्रूट्स जो हैं वो ज़्यादा भी कभी नहीं खाने चाहिए, एक नॉर्मल उसमें ही खाने चाहिए। तो वैसे तो हम जब ब्रेकफास्ट करते हैं ना उसी समय खाते हैं ये ड्राई फ्रूट्स वगैरह, लेकिन आज क्या करें स्किप हो गया था, तो इसलिए आज हमने शाम को खाई ये ड्राई फ्रूट्स। तो जी इस समय शाम के आठ बजे हुए हैं और मैं थोड़ी देर छत पे वॉक करके आई हूँ और उससे पहले मैं आलू उबाल के रख गई थी, क्योंकि बच्चे कह रहे थे कि रोटी नहीं खानी है और बड़े वाला बेटा जो है वो कॉलेज से आया था तो मैंने उसको पराठे और भरता खिला दिया था, तो उसका पेट भर गया था और हमारा भी, हमें भी कुछ ऐसी भूख नहीं थी। तो ये बोला मम्मी मैं ब्रेड के टोस्ट खाऊंगा, तो आलू मैंने उबाल के रख दिए थे, तो इनको मैंने अच्छे से मैश कर लिया। अब इसके अंदर मैं ये बारीक कटी हुई प्याज डाल दूँगी और उसके बाद
साथ में डालूँगी हरी मिर्चें और धनिया और सारे मसाले डाल रही हूँ इसमें। सबसे पहले डाल रही हूँ नमक, थोड़ी सी लाल मिर्च, धनिया पाउडर, गरम मसाला, हल्का सा अमचूर, थोड़ा सा धनिया पाउडर और डाल रही हूँ।
सारे मसालों को मैंने अच्छे से आलू के साथ मिक्स कर दिया था और इस समय मैंने अपने हाथ अच्छे से वॉश कर रखे थे। जब भी मैं अपने हाथों से कोई भी काम करती हूँ किचन का तो मैं अपने हाथ अच्छे से वॉश करके रखती हूँ। और यहाँ पर देखिए मैं रूम में आ गई थी सारा सामान लेकर के, क्योंकि गर्मी लग रही थी बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पर क्योंकि टोस्ट मेकर था उसमें ही बनाने थे मुझे, तो मैं
तो जी देखिए हमारा मैंगो शेक भी आ चुका है और मैंगो शेक तो हमारी डेली की नीड बन चुका है। आम गर्मियों में आम नहीं खाए तो फिर क्या खाया। तो अभी तो ये सफ़ेद आम से काम चला रहे हैं, जब वो दशहरी आम आएंगे ना फिर वो खाए जाएंगे रोज़ खाने के साथ में। बचपन में खाते होगे ना आप लोग भी, बैठ करके नीचे और गुठलियाँ उनकी निकाल निकाल के साइड में और अच्छे तरीके से <laughs> हम भी करते थे बचपन में ऐसे, खाना खान खाना खाते थे और आम रख लेते थे साथ में, खाना फिनिश हुआ कई तो कई बार तो खाने के साथ ही लग जाते थे आम खाने के लिए, और कई बार खाने के बाद आम खाते थे, बहुत स्वाद लगते थे, दो दो चार चार आम खा जाते थे।
कई बार तो बा, एक बार हम एक गांव में गए थे, मेरी बुआ का लड़का है, ठीक है, उसकी बहन की शादी थी, वहाँ गए थे और वहाँ पे उन्होंने बाल्टी भर के आम दे दिए थे हमें। वहाँ हमने इतने आम खाए थे, उनके आम के बाग थे, इतने आम खाए थे, दशहरी आम थे वो बहुत।
तो जी हमारे Bread toast बनके तैयार हो गए हैं और साथ में थी चटनी, सॉस और मैंगो शेक। बहुत ही क्रिस्पी बने थे, बहुत टेस्टी बने थे। तो जी इस व्लॉग का मैं यहीं पे एंड करती हूँ। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आप।